हलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है ब्लू एस्टक एक्स क्लाउड गेमिंग कैसे यूज करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए शु इंटर करते हैं यहाँ पर आपको फर्स्ट ओप्सन दिख जाएगा इसको पर आपको क्लिक करते हैं ब्लू एस्टक को फिशली वैप साइट ओपेन हो जाएगा बाकि इसका लिंक आपको फेस्बूक यानि तो टेलिगराम चैनल पर मिल जाएगा या तो आप वहां से इस ल वर्जन रिलीज हो जाएगा दो तीन महने के बाद तो यहाँ पर आपको बीटा हाट जाएगा लेकिन सेम तरीके साब खेल सकते हैं यहाँ पर सेम तरीका मिलेगा इसको यूज करने के लिए आपके पास कोई भी अच्छा PC नहीं होगा तो भी आप गेम कहल सकते हैं यहाँ पर आपको एमलोटर इंस्टॉल करने की जोत नहीं है इसके लिए आपको क्या करना यहाँ पर प्लेया ओन क्लॉड दिखे रहा है इसको पर आपको क्लिक कर देने क्लिक करते हैं इस तरह से ब्रॉजर में एक पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ यह सारा ओप्शन मिल जाएगा यदि आप क्लॉड वाले गेम खेलना चाहते है याने बिना कोई डाउनलोड किये हुए गेम आप खेलना चाहते है तो यहाँ पर आप क्लॉड पर क्लिक करके यहाँ से खेल सकते हैं अभी यह बीटा भर्जन मीं है इसलिए आपको क्लॉड पर बहुत लिमीटेट गेम मिलेगा लेकिन धिरे धिरे यहाँ आपको बहुत सारा गेम मिलना सुरू हो जाएगा अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ आपको लिखा हुआ दिख जाएगा प्लेएंड़ गेमिंग आउन दगलॉड यानि आपको डाउनलोड करने की इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको क्या करना यहाँ पर तीन option मिलेगा यहाँ पर इन तीनों में से किसी भी से भी यहाँ पर आपको sign in कर लेना है चलिए मैं यहाँ पर sign in कर लेता हूँ sign in होने के बाद इस तरह से आपके case में भी दिख जाएगा आप देख रहे हैं यहाँ पर sign in हो चुका है sign in होने के बाद जो इस गेम के ऊपर आप किलिक करेंगे वो गेमें स्टार्ट हो जाएगा आप देख रहे हैं इस गेम के लिए डाउनलोड करने की कोई जोद नहीं पड सकते हैं ऊटोमेटिक यह गेम इस्टार्ट हो चुका है नहीं एमलोडर का जोद पड़ा तो इस तरह से आप देख रहे हैं यहाँ पर आप गेम केल सकते हैं बस आपको क्या करना यहाँ पर कुछ second वेट करना पड़ेगा तुए आहाँ पर फिर्स टाइम कुछ सकेंड आप आप देखना है यहाँ पर यह गेम है स्टार्ट हो चुका है यदि आप एस्किप करना चाहते तो यहाँ पर आपको क्या करना है टाइप दबा के आप इसको एस्किप भी कर सकते हैं अब आप यहां से इस game को खेल सकते हैं, आप अपने हिसाब से इस game को खेल लिजेगा, बाकि यहां पर आपको volume कम ज़्यादा करने के लिए मिल जाएगा, यहां पर आप देखरें आपका account दिख जाएगा, तो आप इस तरह से कोई भी game बिना download किये हुए खेल सकते हैं, यहां पर देखरें आप first time यहां पर कुछ second लेता है, तो आपको क्या करना है, यहां पर कुछ second वेट करना है, उसके बाद यह game स्टार्ट हो जाएगा, आप देख रहें ये गेम है स्टार्ट हो चुका है अब आप इस गेम को खेल सकते हैं लॉग इन करके खेल सकते हैं जैसे आप खेलना चाहते हैं यहापे आप खेल सकते हैं बिना कोई emulator का यह cloud basis है किसी भी low end PCP से भी आप खेल सकते हैं अब हम इसको यहां से close करते हैं इसके बाद आपको क्या करना है यहां पे Android गेम मिल जाएगा इसको पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पे आपको Android गेम मिल जाएगा यहां पर जो गेम आपको दिख रहा है इस गेम के लिए आपको emulator के जोट परेगा तो ही आप इस गेम को खेल सकते हैं ओ भी मैं अभी आपको आगे बताऊँगा यहां पे आपको My Game के लिए दिख जाएगा जो भी आपका गेम होगा यहां पे आपको My Game दिख जाएगा यहां पे आपको कुछ सेटिंग दिख जाएगा यहां से आप feedback दे सकते हैं, यहां पे आपको preference दिख जाएगा, यहां से आप language select कर सकते हैं, यहां पे आपको about दिख जाएगा, अब हम बात करते हैं Android Gaming के लिए, यहां पे आपको click कर देने, click करने के बाद यहां पे आपको जो भी game खेलना चाहते हैं, इसके लिए आपको emulator की install है, ता आपको क्या करना, यहां पे launch पे click करके इस game को आप install कर सकते हैं, यहां पे आपको case में पहले से blue stack x install नहीं है, ता आपको क्या करना, यहां पे download नो दिख रहा है, इसके ओपर आपको click कर देने, click करने के बाद यह window open हो जाएगा, अब आपको क्या करने, आप जहां xe को save करना चाहते है, और पाढस select कर दीजेगा, उसके बाद आपको save पे click कर देने, click करते हैं, यह download हो जाएगा, डाउनलोर के बाद आपको क्या करते हैं, स्वल्डर के उनलग के लिखने, जहां आपने xe को save कि हैं, वहाँ पे आपको इस तरह से xe दिख जाएगा, आपक केस में यहाँ पर नहीं दिखते हैं तो आपको क्या करना है अब हम इसको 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 पर डबल किलिक करके इसको इसको कर लिजेगा लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी अप्लिकेशन आपको राने में करना चाहिए इसलिए मैं अपने केस में किलिक किया किलिक करने के बाद इस तरह से विंडूव से और हो जाएगा आपको क्या करना यहां पर किलिक कर दAYने यहाँ पे क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको यहाँ पे कहाँ पे install होगा यहाँ पे आपको path दिख जाएगा यदि आप c-dip के अंदर install करना चाहते हैं तो यहाँ पे c-dip भी रहने दिजेगा इसके बाद आप install पे click करकर install कर सकते हैं यदि आप path change करना चाहते तो यहाँ से click करके आप path भी change कर सकते हैं, आप जिस भी dab के अंदर install करना चाहते हैं, वो dab select कर लिजेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको ok कर देने, तो यहाँ पर यह path change हो जाएगा, path change करने के बाद आपको क्या करना, यहाँ पर install पर click कर देने, install पर click करते हैं, यह install होना शुरू हो जाएगा, आपको कुछ निक करना है, आप देख रहे हैं, यह install हो चुका है, install होने के बाद आपको क्या करना यहां पर launch दिख जाएगा इसके ओपर आपको क्लिक कर देने यानि तो आप इसको यहां से close कर सकते हैं इसके बाद यहां पर आपको desktop को आइकन मिलेगा या तो आप यहाँ पे click करके open कर सकते है या नहीं तो आप search पे click करके open कर सकते है दोनों में से आप कहीं से भी click करके open कर लिजेगा चलिए मैं अपने case में यहाँ पे click कर देता हूँ click करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको क्या करना यहां पे कुछ सकेंड वेट करने के बाद यहां पे आपको यह window open हो जाएगा आप देख रहे यह window open हो चुका है सेम तरीके से यहां से भी आप खेल सकते हैं यहां पे भी आपको वही चीज मिलेगा यहां पे आपको home page पे दिख जाएगा यहां से आप cloud game केल सकते हैं बिना download के हुए यहां पे आपको gaming के लिए दिख जाएगा जो भी android game होगा इस game को आपको download करने के जोद परेगा जैसे मैंने आपको बताया था यहां पे मैं आपको करके भी दिखाऊंगा यहां पे मैंने बताया था आपको battleground mobile india download करके दिखाऊंगा अभी आप देख रहे हैं यहां पे blue stack install भी हो रहा है side में आपको दिख रहा होगा यहां पे install हो रहा है यानि तो आप यहां पे click करेंगे तो यहां पे आपको दिख जाएगा download इसके उपर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहां पे आपको दिख जाएगा आप देख रहें यहां पे blue stack 5 is required अभी यह install हो रहा है इसलिए नहीं दिखा रहा है आभी देख रहे हैं यहाँ पर blue stack 5 इंस्टॉल होना शुरू हो चुका है तो आपको क्या करना यहाँ पर इंस्टॉल होने तक वेट करना है इंस्टॉलेशन कंप्लेट होने के बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ जाएगा blue stack installation successful इंस्टॉलेशन कंप्लेट होने के बाद इस तरह से automatic यह blue stack 5 ओपन हो जाएगा अब आप यहाँ से sign in करके उस game को download करके खेल सकते हैं बागी blue stack 5 के अंदर bgmi कैसे download करते हैं कैसे install करते हैं और कैसे इस game को खेलते हैं इसके regarding मैं पहले वीडियो बना के रखां उसका link आपको i button पे मिल जाएगा वीडियो देखके आप इसको install करके खेल सकते हैं इस वीडियो में इतना हैं और please guys channel को subscribe करे, like करे, share करे, thank you उसके बेसे लागाँ वीडियो करे, आपको करे तार रखां रखेलों उसके वीडियोद करे दो, अपका पार्स आपके ने जाएगा जहाँझा अब्हाँ को था आफे आएगा आपका लुगदा हैं